देखिए, हमारा इस वीडियो के माध्यम से ऑब्जेक्टिव ये कि हम लेवल्स को समझ पाएँ कि कल फर्स्ट ऑफ मार्च को निफ्टी के लिए कौन से लेवल महत्वपूर्ण हो सकते हैं। चार्ट आप लोगों के सामने आ चुका है और यहाँ पर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ और आप देख भी सकते हैं कि हम जो टाइम फ्रेम देख रहे हैं ये वन आवर का टाइम फ्रेम है। वन आवर चार्ट के ऊपर हम लोग चर्चा कर रहे हैं। देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज जो लो बना है सबसे पहले हम उसकी बात करते हैं, ठीक है जी। बात कर लेते हैं हम लो की, बहुत ही महत्वपूर्ण लो। अगर आप गौर से देखिए तो आपको दिखाई देगा कि आज का लो कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये आज का लो बनता हुआ दिखाई दिया, ये डे लो बना है आज का टुडे, और ये डो डे लो हमको दिखाई दे रहा है लगभग 21861 का, 21861। ये लेवल कहाँ से आया है? अगर आप समय में थोड़ा पीछे आइए तो इस हैमर के बारे में लगातार आप लोगों के साथ चर्चा हो रही थी। ये हैमर कब बनी है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये 22 फरवरी को हैमर बनी है, राइट। ये 22 फेब की हैमर है और 22 फेब को ये लो बनता हुआ दिखाई दिया था हमें 21,875 के आसपास। ये लो बना था 21,875 के आसपास। उस लो को आज थोड़ा सा ब्रीच किया है, हम आज इसके नीचे आ गए। अब अगर दोबारा इसके नीचे निफ्टी आता है तो फिर हम 21,800 के ऊपर सपोर्ट की उम्मीद करें। 21,800 से नीचे फिर हम 21,700 तक भी निफ्टी को जाता हुआ देख सकते हैं। हालांकि मैं आपको बताना चाहूँगा 21,800 is a very strong support. अभी फ़िलहाल मुझे इस बात की गुंजाइश कमी लगती है कि 21,800 का लेवल टूटेगा, लेकिन फिर भी होने को कुछ भी हो सकता है। 21,800 के नीचे अगर हम आते हैं तो काफ़ी ज़्यादा गिरावट ट्रिगर हो सकती है और उसके बाद फिर 21,700 तक के लेवल्स हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं। ऊपर की तरफ अगर हम बातचीत करें तो कुछ लेवल्स हैं जिनके बारे में मैं आप लोगों के साथ बातचीत करना चाहूँगा। यहाँ पर अच्छी तरह से इन लेवल्स को आप देखिए। सबसे पहली बात तो आप इस कैंडल को अच्छी तरह से नोटिस करिए। आज की बात करें तो आज है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फेब और ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ फेब को नौ बज के पंद्रह मिनट से दस बज के पंद्रह मिनट की अगर आप कैंडल देखिए तो आपको ये इन्वर्टेड हैमर के तौर पर दिखाई दे रही है, राइट। दिखाई दे रही है ना, ये इन्वर्टेड हैमर है। और इस इन्वर्टेड हैमर का हाई क्या बना हुआ है, इस इन्वर्टेड हैमर का हाई अगर हम देखें तो इन्वर्टेड हैमर का हाई हमको दिखाई दे रहा है बाईस हज़ार बाईस का।
तो हमने आज क्या होता हुआ देखा? हमने ये होता हुआ देखा कि नौ बज के पंद्रह मिनट से दस बज के पंद्रह मिनट के बीच में इन्वर्टेड हैमर बनी और उस इन्वर्टेड हैमर का जो हाई था, ये हाई दोबारा क्रॉस नहीं हो पाया। ये अपने आप में वीक स्ट्रक्चर का सबूत है, ये अपने आप में एक वीकनेस का सबूत है। जब तक इस इन्वर्टेड हैमर के हाई के ऊपर हमको क्लोजिंग नहीं मिलेगी तब तक हम निफ्टी को वीक ही कंसीडर करेंगे। मेरी बात समझ रहे हैं? जब तक इस इन्वर्टेड हैमर की हाई के ऊपर की क्लोजिंग नहीं मिलेगी और उस क्लोजिंग के ऊपर का मूव नहीं मिलेगा तब तक हम निफ्टी को वीक ही ऑब्जर्व करेंगे। इसके ऊपर कौन से लेवल हो सकते हैं वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। इसके ऊपर के अगर हम लेवल्स की बात करें तो बाईस हज़ार पचास के आसपास का लेवल दिखाई देता है। वो लेवल कहाँ से आ रहा है वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये लेवल आ रहा है, ये लेवल निकल करके जो आ रहा है ये मैं आपको बता देता हूँ, ये बाईस हज़ार चौवन का लेवल है और बाईस हज़ार चौवन के ऊपर ये जो कैंडल आपको दिखाई दे रही है, इस कैंडल का हाई ये भी मैं आपको बताना चाहूँगा, ये बाईस हज़ार अट्ठासी, बाईस हज़ार एक सौ के लेवल हम लोगों को देखने को मिलेंगे। फिर इसके ऊपर फिर हम ऑल टाइम हाई की तरफ शायद निफ्टी को मूव करता हुआ देखें। ये निफ्टी के लिए कुछ महत्वपूर्ण लेवल्स थे जो मैंने आप लोगों के सामने प्रेजेंट किए। फिर से मेरी आप लोगों को राय कि आखिरी के पंद्रह मिनट के प्राइस एक्शन को ज़रूर वॉच करिएगा। मैं इस बात के ऊपर भी नज़र डालना चाहूँगा कि निफ्टी के अंदर प्राइस एक्शन के बाद ओपन इंटरेस्ट की स्थिति क्या है। ओपन इंटरेस्ट में हम नेक्स्ट एक्सपायरी को देखते हैं। नेक्स्ट एक्सपायरी कब है वो आप लोगों के सामने यहाँ पर आ रही है। हम लोग ट्वेंटी सेवन सेवन्थ ऑफ मार्च को देख रहे हैं। यहाँ पर हम सेवन्थ ऑफ मार्च की एक्सपायरी को वॉच करें। निफ्टी आप देख सकते हैं अभी बाईस हज़ार का जो लेवल है वो अपने आप में फ़िलहाल एक रेजिस्टेंस के तौर पर ही हम लोगों को दिखाई दे रहा। इसके ऊपर बाईस हज़ार एक सौ का लेवल है और इसके ऊपर फिर बाईस हज़ार दो सौ का लेवल है। ये लेवल चार्ट के ऊपर भी महत्वपूर्ण है। हमने बाईस हज़ार पचास का लेवल चार्ट के ऊपर भी देखा है, देखा है ना चार्ट के ऊपर, चार्ट के ऊपर बाईस हज़ार पचास का लेवल देखा है, बाईस हज़ार एक सौ का लेवल भी हमने चार्ट के ऊपर देखा है। तो ये लेवल चार्ट के ऊपर भी रेजिस्टेंस के तौर पर मार्क्ड है। तो सिर्फ ओपन इंटरेस्ट में ही रेजिस्टेंस नहीं है, ये लेवल चार्ट के ऊपर भी रेजिस्टेंस के तौर पर मार्क्ड है। नीचे की तरफ ट्वेंटी वन नाइन हंड्रेड अपने आप में एक सपोर्ट के तौर पर दिखाई दे रहा है और ट्वेंटी वन एट हंड्रेड अपने आप में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के तौर पर मैं ऑब्जर्व करता हूँ।
तो ये ओपन इंटरेस्ट की स्थिति थी। जल्दी से देख लेते हैं हम कि क्या आखिरी कुछ मिनटों में कुछ पोजीशंस बनी हैं। सेवन्थ ऑफ मार्च की बात करें तो आप देख सकते हैं 22,200 के ऊपर हम लोगों को सी राइटिंग देखने को मिल रही है और 21,900 के ऊपर हमको पी राइटिंग देखने को मिल रही है। तो एक टाइट रेंज है जो कि आप बाईस हज़ार, बाईस हज़ार, यहाँ पर मैं थोड़ा सा गलत लिख रहा हूँ, ये 22,000 का लेवल दिखाई दे रहा है, राइट। तो ये 22,000 के लेवल के ऊपर हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा कॉल राइटिंग देखने को मिल रही है। मैं ये भी देखना चाहूँगा कि आखिरी के आधे घंटे में क्या कुछ पोजीशंस बनी है जिनसे हमको कुछ संकेत मिल सकता है। तो ये लास्ट थर्टी मिनट के अंदर कुछ पोजीशंस बनती हुई दिखाई दे रही हैं, अच्छी पोजीशंस बन रही हैं, तेज़ी का संकेत दे रही हैं। 21,900 और 21,800 के ऊपर हमको पुट राइटिंग की सिचुएशन है और 22,000 के लेवल के ऊपर हमको यहाँ पर सी राइटिंग की स्थिति बनती हुई दिखाई दे रही है। तो ये आखिरी के आधे घंटे में पोजीशंस कुछ बनी है और आखिरी के 15 मिनट में हम देखें लास्ट 15 मिनट में क्या सिचुएशन है। लास्ट 15 मिनट में बढ़िया पोजीशंस हमको बनती हुई दिखाई दे रही हैं 7 मार्च की एक्सपायरी के लिए। आप देख सकते हैं लास्ट 15 मिनट में, ओहो, लास्ट 15 मिनट में 22,000 के लेवल के ऊपर, 21,900 के लेवल के ऊपर, इन सब लेवल्स के ऊपर हमको पी राइटिंग की पोजीशंस बनती हुई दिखाई दे रही हैं जो कि हमको तेज़ी का संकेत दे रही हैं। तो आखिरी के कुछ मिनटों में अच्छी स्थिति आई है। मिड कैप निफ्टी देखिए रॉकेट बन गया है, बाप रे बाप, मिड कैप निफ्टी के अंदर खतरनाक तेज़ी आ गई है आखिरी के कुछ मिनटों में। तो बिल्कुल एकदम माहौल जो है वो पलट गया है। अब अगर हम बातचीत करें यहाँ पर बैंक निफ्टी के अंदर, बैंक निफ्टी में भी मैं यहाँ पर वन आवर कैंडल चार्ट लगाना चाहूँगा। बल्कि बैंक निफ्टी के अंदर तो हम यहाँ पर 30 मिनट चार्ट के ऊपर भी अच्छी स्टडी कर सकते हैं। बैंक निफ्टी में हम 30 मिनट चार्ट को ही ऑब्जर्व कर लेते हैं, 30 मिनट चार्ट से ही अपना काम जो है वो बढ़िया चल जाएगा। अच्छे लेवल्स हैं यहाँ पर जो हमने मार्क कर रखे हैं। तो बैंक निफ्टी में हम जो स्टडी कर रहे हैं हम 30 मिनट चार्ट के ऊपर ही स्टडी कर रहे हैं। 30 मिनट चार्ट के ऊपर मैंने पहले से ही यहाँ पर कुछ लेवल्स जो हैं वो मार्क कर रखे हैं। इन लेवल्स को आप अच्छी तरह से देख सकते हैं, राइट। 30 मिनट चार्ट के ऊपर अगर हम सपोर्ट को मार्क करें तो सपोर्ट मैं यहाँ पर मार्क करना चाहूँगा, ये अच्छा सपोर्ट है। ये सपोर्ट के लेवल्स हैं जो कि बढ़िया काम करते हुए भी दिखाई दिए। ये सपोर्ट के लेवल्स हैं, अगर आप देखिए तो अच्छी मार्किंग है ये, राइट। तो यहाँ पर ये लेवल्स आप देख सकते हैं, इन लेवल्स को मार्क कर रहा हूँ मैं, अच्छे सपोर्ट जोन के तौर पर ये काम करता हुआ दिखाई दिया। नीचे की तरफ अगर आप देखें तो 45,849 से लेकर के 45,673, let me check, I hope कि मैं आपको सही लेवल बता रहा हूँ। 665 का लेवल है ये, तो ये कुछ लेवल्स हैं जो मैंने आप लोगों के सामने प्रेजेंट किए हैं, मैं एक बार चेक भी कर लेता हूँ। और अगर इसके नीचे गिरावट होती है बाबूजी तो फिर हमको और ज़्यादा नीचे के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। मैं नीचे के लेवल्स को वेरीफाई कर रहा हूँ। इसके नीचे अगर गिरावट ट्रिगर होती है तो बाबूजी हमें फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड, इसके नीचे फोर्टी फाइव फोर हंड्रेड तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। अभी फ़िलहाल मैं इतनी ही बात करना चाहूँगा। फोर्टी फाइव फोर हंड्रेड के लेवल्स हैं और उसके बाद फोर्टी फाइव टू हंड्रेड तक के भी लेवल्स हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं। अभी फ़िलहाल की बात करें तो ये जोन आप देख सकते हैं लगातार रेजिस्टेंस के तौर पर हम लोगों को दिखाई दिया। यहाँ पर आज इस पर्टिकुलर जोन में आप देख सकते हैं कि ठीक ठाक रेजिस्टेंस हम लोगों को देखने को मिला है। कल बीते दिन भी रेजिस्टेंस था और आज भी आप देख सकते हैं ये रेजिस्टेंस के तौर पर ही जोन काम कर रहा है, इसके ऊपर निकल नहीं पाया है। तो अगर हम इसके कोऑर्डिनेट्स यहाँ पर लिखें तो मैं लेवल्स आप लोगों को बता देता हूँ। ये लेवल है यहाँ पर छियालीस हज़ार तीन सौ पंद्रह का और नीचे की तरफ ये छियालीस हज़ार एक सौ चवालीस का लेवल मुझको दिखाई दे रहा है। देखिए एक बात तो अच्छी है, अगर मैं आज की ओवरऑल पूरे दिन भर के प्राइस एक्शन की बात करूं तो मैं आपका ध्यान फिर से एक कैंडल के ऊपर लेकर के आना चाहूँगा। मैं आपका ध्यान इस कैंडल के ऊपर लेकर के आना चाहूँगा। ये जो नौ पंद्रह से दस पंद्रह की इन्वर्टेड हैमर बनी थी, इन्वर्टेड हैमर, इस इन्वर्टेड हैमर का जो हाई था, ये हाई जिसको मैं यहाँ पर मार्क कर रहा हूँ, ये हाई था, let me check, ये हाई दिखाई दे रहा है लगभग छियालीस हज़ार एक सौ चौवन का। तो हम इस बात को ऑब्जर्व कर रहे हैं कि शायद इस हाई के ऊपर जाकर के हमको क्लोजिंग होती हुई दिखाई दे रही है। तो bank Nifty is looking stronger. Bank Nifty के अंदर अभी जो स्थिति है वो मजबूत होती हुई दिखाई दे रही है। बैंक निफ्टी इन्वर्टेड हैमर के हाई के ऊपर क्लोज हो रहा है, that is very nice. अब बैंक निफ्टी के अंदर आगे ऊपर कौन से लेवल हो सकते हैं वो भी मैं आपके सामने प्रेजेंट करना चाहूँगा। मैं इस पर्टिकुलर कैंडल को मार्क करना चाहूँगा। अभी बहुत ज़्यादा ऊपर की बात नहीं करेंगे, मैं इस कैंडल को मार्क कर रहा हूँ और इस कैंडल को मैं एक रेजिस्टेंस के तौर पर मार्क कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं ये ख़तरनाक कैंडल कल बनी थी, कल बीते हुए दिन की कैंडल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दस बज के पंद्रह मिनट से ग्यारह बज के पंद्रह मिनट की कैंडल, ट्वेंटी एट ऑफ फरवरी की कैंडल है।
ये दस बज के पंद्रह मिनट से ग्यारह बज के पंद्रह मिनट के बीच में कैंडल बनी थी, जिसके बाद हमको भारी गिरावट देखने को मिली थी, राइट। तो हम इसको एक सप्लाई जोन के तौर पर आइडेंटिफाई कर रहे हैं और इसके जो पैरामीटर्स हैं वो मैं आपके सामने प्रेजेंट करना चाहूँगा। छियालीस हज़ार सात सौ चौवन से छियालीस हज़ार छः सौ चौदह, छियालीस हज़ार ओहो सात सौ चौवन से छियालीस हज़ार छः सौ चौदह क्या हो गया है? हाई इन्वर्टेड हैमर का देखिए हाई टूट गया, इन निफ्टी में भी इन्वर्टेड हैमर का हाई टूट गया, तो अब पूरा सिचुएशन जो है वो बदल गई है। बैंक निफ्टी में तो इन्वर्टेड हैमर का हाई टूट ही गया है, निफ्टी के अंदर भी इन्वर्टेड हैमर का हाई टूट गया है। तो अब जो स्ट्रक्चर है वो अब स्ट्रॉन्ग सिचुएशन को प्रेजेंट कर रहा है। तो इसके ऊपर फिर हम इस जोन को ऑब्जर्व करेंगे, राइट। तो मुझे लगता है हमने गुड इनफ लेवल्स यहाँ पर देख लिए हैं। अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ओपन इंटरेस्ट की सिचुएशन क्या है। बैंक निफ्टी के अंदर ओपन इंटरेस्ट की स्थिति आपके सामने मैं प्रेजेंट कर रहा हूँ। बैंक निफ्टी के अंदर भी हम नेक्स्ट एक्सपायरी को ही वॉच कर रहे हैं। हम 6 मार्च की एक्सपायरी वाली बैंक निफ्टी को देख रहे हैं। काफ़ी बड़ी यहाँ पर रेंज की सिचुएशन है। 46,000 का लेवल है जो कि यहाँ पर एक अच्छे सपोर्ट के तौर पर दिखाई दे रहा है, और 46,500 का लेवल है जो कि एक तगड़े रेजिस्टेंस के तौर पर देखने को मिल रहा है। ये एक 500 पॉइंट्स की रेंज है। बीच में देखिए कुछ भी बोल पाना जो है वो मुश्किल है, बात समझ रहे हैं आप, कुछ भी बोल पाना थोड़ा सा मुश्किल है। प्राइस एक्शन डिसाइड करेगा कि हमें किस लेवल के ऊपर क्या करना है। मैं बोलने को बोल सकता हूँ कि आप ऐसा कर सकते हैं वैसा कर सकते हैं, लेकिन लाइव मार्केट में प्राइस एक्शन के बेसिस के ऊपर ही हम डिसीजन लेने की कोशिश करेंगे और ओपन इंटरेस्ट को भी लगातार रिव्यू करते रहेंगे हम लोग। अब हम वाई चेंज को देख लेते हैं, ये कुछ महत्वपूर्ण ऑब्जर्वेशन प्रेजेंट करेगा। 6 मार्च की एक्सपायरी वाली बैंक निफ्टी में हम देख रहे हैं तो छियालीस हज़ार के लेवल के ऊपर हम लोगों को भारी पी राइटिंग दिखाई दे रही है जो कि अच्छा संकेत दे रही है। छियालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल के ऊपर हमें भारी सी राइटिंग भी देखने को मिल रही है जो कि रेजिस्टेंस का संकेत प्रेजेंट कर रही है कि यहाँ पर रेजिस्टेंस की सिचुएशन है। 46,200 की बात करें तो ये लेवल रिक्लेम हो गया है, यहाँ पर हमको पी राइटिंग दिखाई दे रही है, तो अच्छी बात है ये। शायद हम 46,200 से और फर्दर ऊपर जाने की कोशिश करेंगे। 46,300 का लेवल जो है वो काफ़ी क्रिटिकल लेवल है। हमने चार्ट के ऊपर भी 46,325 के लेवल को मार्क किया था, इससे ऊपर की तेज़ी जो है वो अच्छी है।
फिर फोर्टी सिक्स फाइव हंड्रेड के ऊपर फिर और फर्दर लेवल्स हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं। अब अगर हम इस बात को ऑब्जर्व करें कि आखिरी के कुछ मिनटों में किस तरह की पोजीशंस बनी है, लास्ट थर्टी मिनट में क्या हुआ है वो मैं आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। ये लास्ट थर्टी मिनट की पिक्चर है जो कि पूरी नहीं होगी क्योंकि अभी लास्ट थर्टी मिनट पूरे तो हुए नहीं है, अभी तो थर्टी मिनट में कुछ समय बचा हुआ है। तो अभी जो मैं लास्ट थर्टी मिनट बोल रहा हूँ ये आपके सामने है और आप देख सकते हैं कि छियालीस हज़ार दो सौ के ऊपर ये करेक्ट पिक्चर नहीं है मेरे हिसाब से, नॉट द करेक्ट पिक्चर. छियालीस हज़ार दो सौ के ऊपर हमको जो सी राइटिंग दिखाई दे रही है, ये मुझे लगता है ये सिचुएशन पलट चुकी होगी या इसके अंदर थोड़ा सा बदलाव आ गया होगा। एक बात ज़रूर है कि छियालीस हज़ार के लेवल के ऊपर अच्छी पी राइटिंग हम लोगों को देखने को मिली है। मैं आपको इनकरेज करूंगा कि अभी बाज़ार बंद होने के बाद भी आप इसको देखिएगा क्योंकि अभी बाज़ार में बहुत तेज़ मूवमेंट हो रहा है। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो बाज़ार के अंदर तगड़ा मूवमेंट है। ये ज़्यादा बढ़िया पिक्चर आपके सामने प्रेजेंट करा है। ये लास्ट फिफ्टीन मिनट जो है ये सही पिक्चर प्रेजेंट करा है। आप देख सकते हैं छियालीस हज़ार तीन सौ के ऊपर और छियालीस हज़ार दो सौ के ऊपर ये सही पिक्चर प्रेजेंट कर रहा है। ये दिस इज़ करेक्ट, ये करेक्ट पिक्चर प्रेजेंट हो रही है। यहाँ पर हमको भारी पी राइटिंग होती हुई दिखाई दी है। तो चार्ट के ऊपर भी हमें इन्वर्टेड हैमर का हाई टूटता हुआ दिखाई दिया, साथ ही साथ यहाँ पर भी अकॉर्डिंगली हमको ओपन इंटरेस्ट का you know scenario दिखाई दे रहा है। अच्छी बात है। अब जो लेवल्स दिखाई दे रहे हैं, देखिए कितनी तेज़ी के साथ घटनाक्रम चेंज हो गया। अब हमें ऊपर की तरफ छियालीस हज़ार पाँच सौ, छियालीस हज़ार छः सौ तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं, जहां पर हमको सी राइटिंग होती हुई दिखाई दे रही है। तो एकदम पिक्चर जो है वो बदल गई है। फिर से अगर हम वन आवर कैंडल चार्ट के ऊपर देखें तो वन आवर कैंडल चार्ट के ऊपर फिर से वापस आया हूँ मैं। वन आवर कैंडल चार्ट के ऊपर नौ पंद्रह से दस पंद्रह की इन्वर्टेड हैमर इस हाई के ऊपर हमको क्लोजिंग होती हुई दिखाई दे रही है। ये अपने आप में एक अच्छा ऑब्जर्वेशन है। साथ ही साथ अगर हम निफ्टी में देखें तो निफ्टी के अंदर भी हमको सेम सिचुएशन ही देखने को मिल रही है। We see the same situation. ये हमने इन्वर्टेड हैमर देखी थी नौ बज के पंद्रह मिनट से दस बज के पंद्रह मिनट की, जिसमें हैवी सेलिंग हमको देखने को मिली थी। इसके ऊपर जाकर के हमको क्लोजिंग होती हुई दिखाई दे रही है। ये भी इसका मतलब क्या हुआ, पूरे दिन भर जो वीकनेस थी वो वीकनेस ओवरकम हो गई। तो ये अपने आप में एक अच्छा संकेत है। हम इसी बात की उम्मीद करेंगे कि कल हमको अच्छा मूवमेंट ऊपर की तरफ दिखाई दे। अब मुझको आप आज्ञा दिएगा, अपने लाइव स्ट्रीम को यहीं पे ही समाप्त करना चाहूँगा। सभी लोगों को राम राम बोलना चाहूँगा मैं।